ओमज्यानति मिरांध श्या ध्यानन जन्ना शलाक्या चक्षरुन में लितम जेनतस्वै श्री गुरुवे नमा अमा हों विष्णु पादाय क्रिष्ण प्रेष्णाय भूतले श्रीमते भक्ति वेदान तस्वैन निति नामने नमस्ते सार स्थिदेवे गौरवानी प्रशार्यन निर्विशेस सुन्यवादी पाश्यातडे सतार्यन जय श्री कृष्णा चैतन्या प्रभू नित्यानन्दा श्रीत्वै तगदाधर श्रीपासादी गौर भक्त ब्रिंदा हरे क्रिष्णा हरे क्रिष्णा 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 हरे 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 राम हरे राम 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 हरे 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 क्रिष्णा रामाय राम भद्राय राम चंद्राय वेद्यसे रगुनाथाय नाथाय सीताय पते नमा अरे कृष्णा तब सभी भप्तों का हर्दिक स्वागत है आज के श्री राम कथा में तो आज हम लोग चर्चा कर रहे हैं श्री वालमिकी रामाया पस्केंटों बालकांड चैप्टर वन कंटेंश अफदर रामाया समराइश और स्लोक संख्या नौ तो कली आठ नमर स्लोक पर हमने चर्चा किया था इसको वापस से थोड़ा से रेपीट कर दें तो यहां पर नारदमुनी वालमिकी रिशी को उनके प नियत आत्मा महा वीरियो दुतिमान दृतिमान वशी कि एक्षवाक्व वंक्ष में प्रकट होने वाले भगवान राम के नाम से विक्षात है जो कि नियत आत्मा हमें ससदैव अपनी आध्यात्मे की सिती में बने रहते हैं यह इसका दूसरा अर्थ भवान का एक और नाम ह अच्युता अर्जन महान को क्रिष्ण को संबोधित करते हैं सेन योर भी और मत्य रथ हम इस्थापे में अच्युता अच्युत सब्थ का वियर्थ है कि जो कभी भी अपने पोजिस्टन से विछलित नहीं होते हैं वही इसका अर्थ है नियत आत्मा सदैव आत्मा के सब्सक्राइब करने वाले हैं अब आज नेक्स श्लोप में और भी कई पिछले आने आगे आने वाले अठारा नंबर श्लोप तक नारद्मनी भावान रामचंद्र के अनेक दिव्य बुड़ों का वर्णन करने वाले हैं आज के श्लोप में बोल रहे हैं उद्धिमान नीतिमान वाक्मी स्वीमान शत्रु निबर हना विपुलाम्सो महा बावु कम बूग्री वो महा हनु ऑुछक्ड़ करते हैं पादि समस्था माथ चार्री आप्र अप्रिट स्यव्य आप्री रहतनित्क अने क् तौटर मौन्न शत्या और रहे विड्य श्म器 और स्थात्रे तो प्रश्न पूशा था जब वाल्मिकी रिशी ने अगर आपको याद होगा तो वाल्मिकी मुनी ने कुछ गुणों का वर्णन करते हैं बगवान राम चंदर के अब फिर जब उत्तर देना प्रारम करते हैं नारद मुनी तो बताते हैं कि आपने बहुत सारे जो भवान राम चंदरे के गुणों के उपर जिग्यासा की है और वो सबकी सब दुरलब हैं लेकिन उसके अलाबा भी चा बोलते हैं मतलब वहां वक्षया में मैं वर्णन करूंगा चा मतलब ऐसे और भी दिव्य गुणों को जो कि आप मेंशन नहीं कर पाएं या जिन जो आप जो अन्य और भी दिव्य गुणों अन्य जो वाल्मिकी रिशी ने जो गुणों का वर्णन की है उन गुणों को भी इंकलिओट कर रहे हैं और साथ इसाथ में ऐसे और भी अन्य गुणों के बारे में वर्णन कर रहे हैं तो बुधिमान, नीथिमान, वागमी, बुधिमान मतलब ही इस Omniscient Omniscient का मतलब होता है जो सब को चानते है उनको Omniscient बोलते है धगवान की बुधि इस अंसार में किसी भी व्यक्ति के पास जो पुधि है वो जो है भगवान की बुधि का ही एक छोटा सांसे इसलिग जीटा में भगवान बोलता है बुधि बुद्धी मताम अस्मी जो बुद्धी मताम है जो भी तो बुद्धी रखने वाले लोग है चाहे कम बुद्धी रखने वाले जादा बुद्धी रखने वाले या सर्वस्रेश्ट बुद्धी रखने वाले जितने भी लोग है उन सब की बुद्धी कौन हूँ, मैं बुद्धी हूँ, भगवान की ही टोटल बुद्धी में से, लोग थोड़ा थोड़ा शेयर प्राप्त करते हैं, और इसन सारों बुद्धी वेक्त करते हैं, जो मनुष्यां उनके पास थोड़ी बुद्धी होती हैं, देवताओं के पा सब तक आज चाहिए ओमनिशियन मतलब हर प्रकार की बुद्धी के शोध हैं वहां से प्रकट होती है उसे प्रकार से जितने भी गुण है बलवानों का जो बल को मैं कृष्ण गीता में बताते हैं तो यह बुद्धी मान नीती मान का मतलब होता है इस डेलिंग्स हर स्ट्रिक्ली इन लाइन विद टीशिंग्स ऑफ दा वेतास इसको नीती बोला जाता है कि जो भी वैदिक साहित हैं उनके जो शिक्षाए हैं उनके अनिसार ही उनका आचरण होता है उनके डेलिंग्स होते हैं अगर आपको याद होगा तो वालमिकी रिशी प्रशनों प्रश्ण पूछते हैं कि किसका ऐसे महापूरुष के बारे में बताईए जो सबसे ज्यादा चरित्रवान है और वहाँ पे भी हमने चर्चा किया था कि चरित्र का मतलब भी होता है कि जिनके हर प्रकार के आचरण या वेवहार वैदिक सास्तरों की अनुरूप उसको वास्तविक, चरितरवान्विक भी बोला जाता है और वही नितिमान को ही कहलाता है। वाघमी मतलब जो कि वैदिक सिक्षाओं का प्रचार करते हैं या प्रकट करते हैं। वागमी का मतलब होता है जो वेदिक सब्द ब्रह्मा को प्रकट करते हैं उसको प्रचार करते हैं महान के द्वारा ही वो प्रकट होता है वेदान तकरत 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 वेदान जो श्री मान मतलब होता है कि जो बी उनके जो मिशन हैं जो उनका कार है उसमें जो बाधा उतन करते हैं वो लोग शत्रु गयलाते हैं उनका निर निबरहना निबरहना मतलब उसको नश्ट करने में पूर्ण रूप से सक्षा में भगवान लिए और ऐसा ही गुण का वर्णा वालमिकरिशिवीश गुण को अलग सब्दों में प्रश्ण की रूप में पूछते हैं तो यहां पर य जगला है विपुल अमशाह इस सोल्डर सार एलिवेटेड उनके जो कंदे हैं वो बहुत ही चौड़े हैं विपुल अमशाह महाबाहु इस आम सरिस्टाउट उनके जो भुजाएं हैं बहुत पॉल्शाली महाबाहु गीता में भवान भी अर्जुन को महाबाहु करके संब हैं कंभु मतलब संक को कंभु बोला जाता है मतलब गला इनका गला जो है संक की तरह अत्यंत सुनदर देखता है है तो महाहनु इस जौज आर्ट लार्ज हनु यो उनका तो मुख के नीचे जो है वह जौष पर बहुत है तो कहने को मतलब है कि नारत मुनी जब इस प्रकार से प्रश्ण प्राक्त किये तो आप आइंगे आग आने वोले श्लोकों में कि वो इस प्रकार से वर्णन करते करते कहीं कई बार कुछ-कुछ-कुछ- वो तो भगवान के गुड़ों का दिवगुड़ों का वर्णन करते हैं कभी उनके कुछ ऐसे कारेकलापों का अदुबुत कारेकलापों का वर्णन करते हैं कभी उनके सौंदर्य का वर्णन करते हैं इस प्रकार से जब शुद्ध भक्त इस प्रकार से जब भगवान का Mixed तरिके से वर्णन करता है, यहाँ पर हम देख सकते हैं, कि पुष्ट भगवान के गुड़ों का वर्णन है और फिर अचानक से उनके शारिरिक जो लक्षन है सुन्धरता है उसका वर्णन यहाँ पर कर रहें Śृिनारता दे स्क्राइब De nu describes the qualities of the Supreme Lord useful for his activity of creation भुद्धिमान means omniscient दशूति डिकलेर्स यह सरवग्या सरववित यह मुंड़कुपनिशत पहले इसकंद का पहले अर्थया का नौमश्लोप है जिसमें साफ साफ बताया गया है कि जो परम ब्रह्म है वो क्या है यह सरवग्या सरवग्या मतलब जो सब कुछ जानते हैं सरववित सब तौमनिश्यंट knows the nature of everything सरवग्या जो पूर्ण रूप से ग्यानी है और सरववित तो सब कुछ जानते हैं सब के बारे में जिनको पता रहता है तो यह साब साब मुंड़ के पुलिश्यंट में भी परम ब्रह्म के जब यह सभाव बताया जा रहा है तो इससे पता चलता है कि भगवान के दिव्यकुण है उनके व्यक्तित्त के परस्नालिटी के बारे में पर्णन हो रहा है नीतिमान इंडिकेश था इस देलिश्य आर विदिन बावंडरी दिव दिवेडिक इविएविर अधिकुण है तो शुति टेक्स्ट रहर रफिर तो इस फीचर अप्रुण अप्रीम लॉड अर् धाता यथा पूर्गं अकल्प यथा यह रिख वेड में यह मंत्र आता है जहां पे भगवान के इस दिवेगुण का वर्णन है धाता यथा पूर्गं अकल्प यथा जिस प्रिकार से भगवान ने पहले यानि बारवार भुत्वा प्रली यथे बारवार जब सृष्टी करते हैं इस प्रिकार से सूर्य चंद्र और अदर और अन्य जिते भी ग्रह हैं उनका रचना करते हैं उसी प्रिकार से भगवान इस तृष्टी में भी उन्होंने सूर्य चंद्र और ग्रहों का रचना किया है ए सशेत उर्गिदर रणाए शाम लोका नाम संभेद आया He is the bridge, the controller of these worlds to prevent them from breaking up इस चंदोक उपनिश्यत में भी ऐसा प्राप्त होता है कि भगवान ब्रिज जो है वैदिक साहितों के माध्यम से वैदिक सास्त रहें जो कि ज्ञान प्रदान करते हैं जिसके माध्यम से समाज सुचार रूप से चल सके और भगवान स्वैम अपने वैवहार के द्वारा उसकी वैदिक साहितों के सिक्षाओं को प्रकट करते हुए वो boundary बनते हैं या bridge बनते हैं जिस परकार से जब bridge बनाया जाता है तो bridge को बनाने के लिए क्या-क्या resources लगेंगे समागरी लगेगा कैसा engineering होगा कैसा ज्यान होगा वो एक knowledge होता है उसको scripture बोल सकते हैं लेकिन जब bridge बनके तयार होता है जिसके उपर लोग चलके वास्तावनों उसका लाव उठा सकते हैं वो भगवान के क्रिया का लाव होते हैं इसलिए भगवान को नीतिमान बोला गया है कि भगवान इस जो वेदिक सहाहित्तों में दिये गए principles से सिध्धान्त है उसको वास्तिविक अपने जीवन में वेवार में practical वेवारिक रूप से प्रकट करके वो एक boundary क्रियेट करते हैं ब्रिज क्रियेट करते हैं जिसका सहारा लेके हर जीब जो है अपने आपको अध्य अपने मार्ग में प्रग्रती कर सकता है तो इस बात का वर्न में चांदो को पनिशद में दिया गया है फिर वाग्मी सब्दकर्थ वता रहे हैं अब प्लीजिंग टॉकर इस कॉल्ड वाग्मी इन इस कॉंटेक्स इट मेंस वन वो प्रपागेट्स अल दे वेदास शुति एविदेंस फोर इस इस देक्स्ट यो ब्राह्मनाम ब्राह्म्मानम विदधाति पूर्वं योवय वेदाम्ष प्रहिनोत तस्में इस सुटास वतर उपनिशत के छटे अध्यायक अठार मश्लोग है जिसमें किलियर ये वनन है कि मैं उन परम भगवान को समर्पन करता हूं जिनोंने सबसर प्रथम सृष्टी के रश्णा के सुरुवात में ब्रह्मा जी को समस्त वेदिक ज्यान दे करके उनको इनलाइटनमेंट प्राप्थ किया उनको प्रदान किया यानि ज्यान प्रदान किया इसलिए भगवान को वागमी बोला जाता है वागमी सब्दकर्थ है जिनके वचन जिनके सब्द जिनका बोलना बहुत ही फ्लीजिंग होता है यानि जो जिर्दय को संतुष्ट करता है या सुनने में मधूर लगता है और जीवन में जिसके का मधूरता आती है उसको वागम ही बोला जाता है और वागमी सब्दका दूसरा पीशले बताए गया है कि भगवान से जो वेदिक साहित जो वेदिक ज्यान प्रकट होते हैं उनको सुन करके समझ करके हर किसी की जीवन में जो है अंज्ञानत अरूपियंदकार अश्लों और फिर उसके मदद से विक्ति जो है असली जीवन का जो आनन्द है या असली जो अमरित है वो प्राप्त कर पाता है इसलिए वागमी कहा गया है में नेक्स्ट फुष्रा कुछ को स्विस्ट पॉनोटी है श्री वास्रा पराप्त ल fotograf है या प्रोष्परोष पॉडिर्थ इंडिकर था रव प्रोष्परोष ऑपिए अंको का प्रोष्परोषर्यट में क्रुछ जे का था इस प्रॉस्थारिघ्वा उ我知道 इन दिस करेक्शन इस सर्वमिदम अभ्यात्व शुप्रीम ब्रह्मन पर्वेट्स ओवर आल अफ दिस एक्जिस्टेंस चांदोग उपनिश्द के तीसरे इसकंद के चोदा में अध्या का दूसरा श्लोग है इसले उनका अग्यद्यदन शुप्रम ब्रह्म है जुब पूरे अस्तित्यफों में व्याप्त रहते हैं रहती स्वां उनका इस उतना है कि समस्त संसार में सारे ब्रह्मान में चाहिए वो भौतिक जगत हो या अध्यात्मु जगत हो भगवान का आश्वर जो है में साथ प्रकासित रहता है इसलिए उनका यह एक इत्रोड है सेवन्त चैपटर सेवन्त वर्स अत्मेद्या का सात मशलो स्टेट रहे इसलिए इनके विशन में परण रॉप से नष्टक्र परफिर्ति की होते हैं जो उनके विशन है उनके कार में बाधा उत्पन करते हैं उनको पूर्ण रूप से नश्ट करने में डिस्ट्वाइ करने में सक्षम होते हैं और यही उनका जो पूर है इसको यहाँ पे शत्रु निबरहना के रूपे नार्गोनी संबोधित करते हैं कि भगवान कौन है? शत्रु निबरहना शत्रु मतलब जो शत्रु होते हैं दुश्मन होते हैं जो भगवान के जो विशन हैं उसमें बाधाक बनते हैं निबरहना मतलब उनको फूर्ण रूप से नश्ट करके रखने का शक्ती रखते हैं स्विनारदा then points out in two and half of verses that every part of his transcendental body यहां से पहले इस श्लोग के पहले लाइन में बुद्धिमान, नीतिमान, वाग्वी श्वीमान, शत्रु निबरहना इसमें पाँच दिव्वगुणों का वर्णन कर रहे हैं भगवान के और इसके पश्चात जो इसका next लाइन आधा लाइन विपुलाम, सुमहाबाफ, कंबूग्री, वहाँ हैं और आगे आने वाले दोश्लोग, एड़ाइस लोगों में भगवान के सुन्दर रूप का वर्णन कर रहे हैं यह किस प्रकार से उनके जो कंदे हैं होती एलिबेटेड हैं, चौड़े हैं और उनका बाहु, महा बाहु है गला जो है संख की तरह हैं तो इस प्रकार से वर्णन कर रहे हैं तो हमारे आशार्य के द्वारा प्राप्त है यह जो प्रमाडिक स्रोथ है जहांपे भगवान के डिब सुन्दर रूप का वर्णन है इसी रूप को ही, इसी वर्णन को ही आधार बना के जो है विग्रहों की रशना की जाती है यह भवान के पेंटिंग बनाई जाती है जिस प्रकार से यहां पर वर्णन Lord Rama's possession of elevated soldiers is one of the characteristics of a Mahapurush a great personality according to the Samutrika the scripture that describes the bodily characteristics of a person of personalities his round arms his conch like neck and large jaws are also signs of a great personality lord rama's arms are also long they reach up to his knees this will be stated next ala yudha's dictionary notes that a neck with three lines is referred to as a conch like neck this particular shabhavan rama ke divya sundra rup ka yani unke sari nik lakshanow covenant karke bhi yaha pe raradmanik confirm kar raha ki eek bahapurush joe hoote hai unke shariir me baktis swishpast or sundar lakshan praapth hoote hai jokhi eek unata unra rup me keval or keval param bhagwan me hi paaya jate hain ki aanshi group me jor bianya unke shudvakt hoote hai great personality unke pats bhi eek praapth hoote hai toh unme se kuch joe lakshan hai ki yaha pe wernand nadu mani kar raha hai ee shlop mein vipulam shu, chaunekandhe, mahabhabhu, strong arms, kambugri wo, sankh ki taray unka gala hoote hai, jiasse sankh mein teen line hoote hai, maha hanu, jaws, joh hai, baadhi hoote hai, jis prakare se sari edhi kaur, us laqshan hai, aur jiske taatpur mein hem nai padha ki jitne bhi is shlop mein bhagwan ke divvigun ka varnand hai, toh iska vyaakshya upanishadho mein bhi praapth hoote hai, yahaan tuk ki harik veda ka bhi court karke yaha pe varnand kar raha hai ki kis prakare se bhagwan ke divvigun, aur ruk aur sondhar raha hai, upanishadho aur vedao mein bhi iska vyaakshya praapth hoote hai, haray krishna, kisika zaat aaj amin uberaam karthi hain pere, haap ni si kisika paakul question hai, toh pule sepati, haray krishna, yes, yogesh prabhu, aray krishna prabhu ji, prabhu ji, jese bhagwan keita hai, upanishad hai, aur vedas hai, aap ishi mei se bata te ho, toh yadhi, maklal kisika paas bhoot ziaadha time rae ga, aur ee boost kaadna zaat hai, toh kis ko sasko ziaadha prefer kaadna zaat hai hai, best hai, geetah paadna chahi ni, geetoh, geetah ko, bhagwan, geetah ko, geetah ko, geetoh upanishad bola jata hai, aur jis mei saari upanishadho ka nichi jord hai, sarvwo upanishadho gaago, toh gdha gopalanandana, vatso sudhir bhokta, parth vatso sudhir bhokta, dugdham gita mhritah mahat, geetah mahat panna mei bhagwan ship is wadaranya mei bolte hai, hai nici aapne jjoh prasna puucha hai, uska uttar mahi ni dhe raha ho, bhagwan ship dhe raha aya sa sa samujdeh ki aapne plla ppucha hai bhagwan ship se, bhagwan ship aapko uttar dhe raha कि यह जो भगवत गीता है सारे उपनिश्यदों का निचोड है यानि गीता किसी ने पढ़ लिया ना तो उसको 108 उपनिश्यद अलग से पढ़ने का वशक्ता नहीं है भगवान क्रिश्न है और सुधिर्भोगता जो बाकी भग्त लोग है वो पार्थ के दौरा पीने के बाद पाद लाग उठाते हैं और तुग धंकिताम रिताम महान ये क्या है दूद है इस प्रकार से गाय का सब मीचोर जो है दूर्थ है सारे सारा पौलक से और कुछ पढ़ने के जुगत पहीं सारे अठारा पुराणों को अच्छे से पढ़के समझके जो आप निश्कर्स पहुचेंगे जो लाब मिलेगा वो के लुप प्रण के जो लाब के समझ जाएगा प्रभुप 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 पड़ाता तो उसमें यह लिखा था कि हमें मतलब बख्त को किसी अध्यात्मिक जिरू के वास्ताव में आके गीता को सुनना चेह समझना चाहिए तो यह कैसे मतलब समझा नहीं तोड़ा सा जाहिर कर सकते हैं हां तो जो गीता भागवद के सिख्षा है वैदिक जान है उनको आध्यात्विक गुरु प्रमाणिक गुरु जो है सुद्वभक्त भवान के उनके आर्ष्ण में सीखना चाहिए यानि उनके द्वारा जो व्याख्या प्राप्त है उनके द्वारा सीखना चाहिए यानि हम ल करte. निए सारे जितने भी पूर्वर्ती आशार है शुद बाते हैं उनस सब के तात्पर को मिला करें को प्रिजन करते करते हैं तो दुच्व मुद करते हैं तो उस कारत है कि हम अर्भाणी गुरु के आ स्राश्टर्वे